अगली खबर Jaipur के मानसरोवर से है, जहाँ मेट्रो स्टेशन स्थित रावण बस्ती में एक जून को लगी आग से प्रभावित लोगों को अभी तक कोई सरकारी मदद नहीं मिली है। इसी के चलते बस्ती के लोगों ने अनिश्चितकालीन धरना शुरू कर दिया। धरने के पहले दिन बड़ी संख्या में स्थानीय लोगों ने अपनी नाराजगी जाहिर की और वहीं घुमतू, अर्ध घुमंतु एवं विभुक्त रतननाथ काले कालबेलिया ने बताया कि ये धरना तब तक जारी रहेगा जब तक आग लगने वाले आरोपियों को पुलिस गिरफ्तार नहीं करती। साथ ही सरकार बस्ती में रहने वाले गरीब मजदूरों को राहत पैकेज नहीं देती।
11 साल पहले भी आग लगा के इन्हीं बस्ती को आग के हवाले कर दिया था, जिसमें एक बच्ची सुलझ गई थी और इन लोगों के घर मकान झोपड़े पूरे के पूरे जल गए थे। यही परिवार थे और यही लोग थे। दूसरा, जाने वाली एक तारीख को तीन बजे हमारी बस्ती के जो स्वामी जी ये मुखिया हैं, इनके पास आए थे। उनको कहा कि महाराज बस्ती खाली करो। तो महाराज ने कहा भाई हम तो यहाँ बैठे हैं, रोजी रोजगार हमारा है और हम यहाँ बैठे, हम कहाँ जाएंगे? कि महाराज बस्ती खाली नहीं करोगे तो इंजाम बुरा होगा। ये के के छह सात आठ जने थे और वो चले गए। साढ़े चार बजे जहां अपना अभी सभा स्थल है, इनके पीछे इधर पीछे दीवार दिख रही है, उन दीवार की तरफ से अब क्या पता उन्होंने कोई केमिकल डाला या कोई पेट्रोल डाला और पूरी बस्ती में पहले तो धुआं हुआ और उस कोने के पीछे बड़ा एक आग का ज्वालामुखी की तरह एक गुब्बारा निकला और पूरी बस्ती देखते देखते ही ये पूरी आग के अंदर तब्दील होगी, जिसमें केवल सैंतीस परिवार इसमें प्रभावित हो गए।